हेलो एवरीवन, मिक्स Flavour में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम गेहूँ के ज्वारे का अर्थात Wheat grass का वीडियो लेके आए हैं, जिसके बारे में हम आपको बताएँगे कि इसको कैसे बनाना है और क्या इसके फ़ायदे और नुकसान हैं। तो जब गेहूँ के बीज को उपजाऊ मिट्टी में बोया जाता है तो कुछ ही दिनों में वह अंकुरित होकर बढ़ने लगता है और उसमें पत्तियाँ निकलने लगती हैं। जब यह अंकुरण पाँच छः पत्तों का हो जाता है तो अंकुरित बीज का यह भाग गेहूँ का ज्वारा कहलाता है। सात आठ इंच लंबे ज्वारे हो जाएँ तो इन्हें अच्छी तरह से धोकर काट कर फिर इसको पीस के और आधा गिलास पानी मिलाकर छानकर इसको पिया जाता है और इसके बाद आपको एक घंटे तक कोई भी आहार नहीं लेना होता। अनेक आहार शास्त्रियों ने इसे संजीवनी बूटी भी कहा है और इसका सेवन हमें बहुत सारी बीमारियों से बचाता है। गेहूँ के ज्वारे में शुद्ध रक्त बनाने की अद्भुत शक्ति है, इसलिए इसको ग्रीन ब्लड भी कहा जाता है। तो चलिए देखते हैं हम किस तरह से ज्वारे बनाते हैं। आप अच्छी किस्म के करीब आधा कटोरी गेहूँ ले लें या दो चम्मच के आसपास गेहूँ ले लें, उनमें ऊपर तक पानी डाल दें, 10 से 12 घंटे तक इनको भिगो लें। जैसे आपने सुबह भिगोए हैं तो शाम तक इनको भीगने दें, या फिर अगर आप शाम को भिगोते हैं तो सुबह तक भीगने दें। उसके बाद एक सूती कपड़े में, मलमल के कपड़े में 10 से 12 घंटे के बाद इनको डाल के फिर आप इस कपड़े में बांध के छोड़ दें। ये फिर आप एक 10 से 12 घंटे के लिए ही छोड़ें। जैसे आपने गेहूं डाल दिए, इसके बाद इस कपड़े को भी थोड़ा भिगो दें। और ये आप जैसे मान लीजिए आपने सुबह गेहूं भिगोए हैं तो रात भर इनको रखे रखें कपड़े में डाल के, तो सुबह से शाम तक गेहूं भीगे रहेंगे और शाम को आपने कपड़े में डाले तो पूरी रात भर ये कपड़े में रहेंगे और अगले दिन सुबह हम इनको उगा देंगे। तो इस तरह से ये आप रखिए और मौसम के हिसाब से ये अंकुरित भी हो जाते हैं 10 से 12 घंटे में। अगर गर्मी का मौसम है तो कम होंगे और अगर बारिश का और या वैसे आ, मार्च अप्रैल का महीना है तो ये ज़्यादा अंकुरित हो जाएंगे, जो हमें उगाने में हेल्प करेंगे। अभी मैंने इनको रात भर रखा कपड़े में बांध के और अब देखिए ये हल्के गीले हैं, सौगी सौगी से हैं। जून का महीना है तो ज़्यादा अंकुरित नहीं हुए हैं और अगर जो नवंबर या मार्च होता तो थोड़े और बड़े अंकुरित हो जाते। इसके बाद मैंने ये सुबह निकाल लिए इनको कपड़े से। अब हम इनको उगाएंगे मिट्टी में। आप चाहें तो इनको गमले में उगा सकते हैं, चाहे इनको अगर आपके पास ज़मीन है तो आप ज़मीन में उगा सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा मिट्टी खोद के आप इनको ज़मीन में डाल दें और भिगोने से ये उगेंगे जल्दी। अगर आप डायरेक्ट उगाएंगे बिना भिगोए तो भी गेहूं उग जाएंगे, लेकिन उनमें थोड़ा टाइम लगता है।
तो इस तरह से मैंने अपने गार्डन में ये थोड़ा सा मिट्टी की क्यारी बना ली है और इसका साइज़ एक 10 से 12 इंच के गमले का जो साइज़ होता है, करीब उतना ही साइज़ है मेरी क्यारी का। फिर अब ये मैंने थोड़ा सा इसे खोद के नरम मिट्टी करके और ये गेहूँ के दाने जो मैंने भिगोए थे और कपड़े में बांधे थे, वो इस मिट्टी में डाल दिए हैं। और इसके बाद इसके ऊपर हम हल्के हल्की थोड़ी थोड़ी सी नरम हाथ से मिट्टी डाल देंगे, जिससे ये कोई जानवर, चिड़िया वगैरह इनको लेके या निकाले नहीं। तो इस तरह से ये मैंने हल्की हल्की मिट्टी डाल दी है, क्योंकि मेरे इधर चींटियाँ काफ़ी हैं तो वो इनको लेके निकाल के चली जाती हैं। तो कुछ निकाल लेंगे और कुछ बच जाएँगे। तो इस तरह से ये हल्की हल्की मिट्टी डाल दी है और इसके बाद इस पर आप हल्के हाथ से ही थोड़ा थोड़ा पानी डाल दें और जब तक ये उगे नहीं तब तक हल्के हाथ से पानी डालते रहें। उगने के बाद आप इकट्ठा प्रेशर से भी पानी डालें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मैंने हल्के हाथ से पानी डाला है और ये देखिए बगल में एक और क्यारी है मेरी, जिसमें दो तीन दिन के मेरे ज्वारे हैं, ये लग गए हैं। इसमें भी मैंने थोड़ा पानी डाल दिया है। तो ये काफ़ी सेहत इम्प्रूव करने वाली चीज़ है, जो मेरे ख्याल से हर किसी को लेनी चाहिए। ये बहुत फ़ायदा करती है हमारी हेल्थ में। ये मैंने नौ क्यारियाँ बनाई हैं। आप इनको नौ दिन लगातार उगाएँ, आप अपनी साइकिल रखें, जैसे हर रोज़ सुबह भिगो दें, शाम को कपड़े में बाँध दें, अगले दिन लगा दें। इस तरह से ये आप सीक्वेंस रखिए और नौ दिन लगातार बना, लगाते जाएँ। जैसे मैंने अपनी ये देखिए मेरी छोटी छोटी नौ क्यारियाँ लगी हुई हैं। इस तरह से इनका साइज़ इतना बड़ा हो जाएगा, उसके बाद हम इनको पीना शुरू करेंगे। तो अब हम देखते हैं कि हम इनको किस तरह से काटें। काटने का तरीका और जूस बनाने का मैं तरीका बताती हूँ। जैसे सब हम क्या करेंगे, ये क्यारी है तो इसमें आप देखें ये साइज़ हो गया इनका नौवें दिन। अब हम इनको मिट्टी के पास से काटेंगे। आप इनको जड़ से मत उखाड़ना, क्योंकि जड़ ये हम दोबारा से काम में लेंगे, दोबारा ग्रो कर जाएँगे, जो बचे हुए हैं ये फिर से उग जाएँगे। तो एक बार लगाए हुए पौधे हमारे दो बार काम आ जाएँगे, इसलिए आप इनको जड़ से ना उखाड़ें, मिट्टी के पास से इस तरह से कैंची से काट लें और पूरी क्यारी को एक ही बार में काट लें। आप इसको छोड़ना नहीं, क्योंकि ये बहुत बड़ी क्यारी भी नहीं है। तो ये जो क्यारी है ये करीब दो से तीन जने इसको आराम से पी सकते हैं, तीन से चार लोग भी इसको ले सकते हैं, क्योंकि ये दो दो चम्मच काफ़ी होता है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं पीना होता। इसके बाद अब ये देखिए मैंने दो क्यारियाँ काम में ले ली है, अब ये तीसरी क्यारी है तो इसको भी आज मैंने काट लिया है। इस तरह से आप ज़मीन के पास से काटते जाएं। ये बहुत बहुत सेहतमंद चीज़ है। इसमें फ़ैट की मात्रा तो कम होती ही है, साथ ही इसमें प्रोटीन अड़तीस फ़ीसदी, विटामिन, कैल्शियम और खनिज भरपूर मात्रा में होता है। पाचन में भी ये सहायक होता है। इसमें विटामिन बी, अमीनो एसिड और ऐसे एंजाइम होते हैं जो खाना पचाने में मदद करते हैं। जोड़ों में, जैसे सर्दियों में घुटनों में, जोड़ों में दर्द होता है, उस समस्या को भी, ये सूजन की समस्या को भी ये रस दूर करता है। साइनस की समस्या होती है कई बार, उसको भी ये सर्दी जुकाम की समस्या में सांस लेने में दिक्कत होती है, तो ये हमारे टॉक्सिन्स को बाहर निकाल कर सांस लेने की परेशानी को भी दूर करते हैं। और ये जैसे मैंने काट लिए, काटने के बाद इनको अच्छे से धो लें, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत मिट्टी या जैसे कुछ छोटे मोटे कीड़े वो हो सकते हैं, तो आप अच्छे से खुले पानी में एक बार इनको धो लें, बड़ी छलनी में डाल लें। अब हम इनको दो मिनट इनका पानी झर जाए, उसके बाद हम इनको पीस लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी में पीसें या फिर ये वाले जो ज्वारे हैं इनको आप कच्चे इस तरह डायरेक्ट भी खा सकते हैं। अगर आप इनको डायरेक्ट खाएंगे तो आपके दांत और मसूड़े बहुत मजबूत रहेंगे। तो मैंने पिछले बार तो इनको डायरेक्ट खाया था, लेकिन इस बार मैं इनको सिलबट्टे पे पीस रही हूँ। आप चाहें तो इनको मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन मिक्सी में किसी भी खाने के गुण ख़त्म होते हैं, तो कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा आप सिलबट्टे वगैरह कोई काम में लें। तो अभी मैंने ये सिलबट्टे पे पीसे हैं। आप इनमें पानी ना डालें, इनको डायरेक्ट ही पीस लें। पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनमें खुद में इतना पानी होता है कि ये अपने आप आराम से पीसे जाएंगे। तो अभी मैंने ये पीसने शुरू किए हैं और ये काफ़ी फ़ायदे की चीज़ है। जैसे धूम्रपान, शराब, ऑयली और स्पाइसी खाने से लिवर की समस्याएं हो जाती हैं। ऐसे में इसका पाउडर या जूस जो होता है वो लिवर को साफ़ करके, अंदर तक साफ़ करके हमें इसकी बीमारियों से बचाता है। कैंसर जैसी बीमारियों से भी इसमें जो मौजूद मिनरल्स होते हैं वो शरीर के विषैले पदार्थ को बाहर निकाल कर कैंसर के खतरे से भी बचाते हैं हमको। तो अभी जैसे मैं ये पीस रही हूँ, तो आप पीसते जाएं बिना पानी के और इसको इकट्ठा करते जाएं। आप इसे जब तक पीसें जब तक इसमें से रस पूरा ना निकल जाए। तो ऐसे आहिस्ता आहिस्ता पीसते रहें, इसमें से सारा रस निकल जाएगा। और इसको आप बाद में लास्ट में जब आपको लगे कि अब इसमें पीसा, पीसना मुश्किल हो रहा है, तब आप थोड़ा-थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। जैसे मैंने हल्का सा पानी डाला है, क्योंकि हमको इसमें बाद में भी पानी ऐड करना होगा। आप इसको डायरेक्ट प्योर जूस कभी मत पीना, क्योंकि प्योर जूस पचने में या नुकसान करता है, तो हमको इसे डाइल्यूट करके पानी मिला के ही पीना चाहिए। तो मैं अभी पीसते वक्त इसमें थोड़ा पानी मिला रही हूँ। तो अभी ये जैसे मैंने पानी मिला मिला के इसको आखिर तक इसका पूरा रस निकाल लिया है। और इसे पीसना कोई मुश्किल काम नहीं है। और आप इनको चबा के भी खाएं तो ये बहुत हार्ड नहीं होते, सॉफ्ट होते हैं बड़े, ये खाने में भी दिक्कत नहीं आती। तो अभी मैंने सारा इनका रस निकाला है, देखें आप। तो अभी सिलबट्टा भी थोड़ा साफ़ कर लिया क्योंकि उस पर भी रस लगा रहता है।
ये देखिए, इसमें भी अब मैंने पानी डाल के इसे अच्छे से निचोड़ लिया है। अब ये ग्रास बच गया है, इसको तो मैं फेंक दूँगी। और आप ये ये देखिए इसका वाइट सा कलर हो गया है, तो सारा इसका जूस निकल गया है। अब इसमें इतनी क्वांटिटी हो गई है, आप देखें ये क्वांटिटी तीन से चार जनों के लिए काफ़ी है, क्योंकि प्योर जूस दो चम्मच ही एक जने के लिए काफ़ी होता है। उसमें आप फिर पानी मिला लें। तो ये देखें करीब आधे से ज़्यादा ग्लास इसमें निकल आया है, हालाँकि इसमें पानी मिल मिक्स हुआ हुआ है, तो आप मान सकते हैं कि ये आधा ग्लास जूस होगा। बाकी इसमें अभी जो थोड़ा सा पानी मिला हुआ और थोड़ा हम पानी और मिलाएँगे। तो ये हमने तीन जनों ने लिया है, आप चाहें तो इसे चार जने भी ले सकते हैं। और ये जैसे डायबिटीज़ के लोगों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद चीज़ है, इससे शरीर में ग्लूकोज़ की मात्रा कंट्रोल में रहती है। लेकिन इसके आपको ध्यान में रखना है कि इसके कई नुकसान भी हैं। जैसे अगर आप इसका अधिक सेवन करते हैं तो सिर दर्द व उल्टी की शिकायत हो सकती है, इसलिए आपको क्वांटिटी कम रखनी है, दो चम्मच से ज़्यादा आपको नहीं पीना है। इसके सेवन से शुरुआत में थोड़ी मात्रा से आप शुरू करें, ज़्यादा इसको नहीं पीना है। और इसके ये संभव है कि इससे एलर्जी भी हो सकती है। तो एलर्जी में जैसे मुंह सूज जाता है, फिर गले में सूजन हो सकती है, तो ऐसे लक्षण दिखने पर आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। तो ये देखिए मैंने नौ क्यारियाँ बनाई थी, नौ का नौ का मैंने wheat grass बनाया है। इस तरह से आप इनको काटते जाएं तो एक बार उगे हुए को आप डबल काम में लेंगे तो आप 18 दिन के करीब इसको पी सकते हैं। और आप चाहें तो इसे दो महीने पिएं, तीन महीने पिएं, और लेकिन तीन महीने से ज़्यादा आपको नहीं पीना है। और ऐसा माना गया है कि wheat grass से अगर कोई बिस्तर पे पड़ा हुआ इंसान हो तो पंद्रह दिन में वो इंसान भी खड़ा हो जाता है, इसमें इतनी ताकत है। और इसको ग्रीन ब्लड भी इसीलिए कहा गया है क्योंकि इसमें आप सोचिए कि वो गुण हैं जो हमारे खून में होते हैं, जो हमारे ब्लड में होते हैं। तो ये कितनी इम्पॉर्टेंट और कितनी हेल्दी चीज़ है कि आप इसे बनाएं, पिएं और ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आप गेहूं किसी भी मौसम में उगा सकते हैं, ये किसी हर मौसम में उग जाते हैं, ज़्यादा परेशानी की चीज़ नहीं है। आप नौ दिन का अपना सीक्वेंस रखें। अगर आप गमले में उगा रहे हैं तो आप गमले को मार्क कर दें वन टू थ्री फोर करके, तो आपको याद रहेगा कि आपने पहला गमला कौन सा है, दूसरा गमला कौन सा है। फिर जब नौ दिन पूरे हो जाएं तब आप पहले गमले से स्टार्ट करें, उसका जूस पिएं, उसके बाद दूसरे गमले का, तीसरे गमले का, इस तरह से जब आप नौवें गमले पे पहुंचेंगे तो उसकी लंबाई वो ही मिलेगी आपको जो आपकी पहले वाले गमले की थी। तो इस तरह से आप इनको, ज़मीन है तो ज़मीन में लगाएं, पॉट लाएँ, अगर ज़मीन नहीं है तो पॉट में लगा लें और रखें इनको धूप में। इनको अच्छे से धूप मिलनी चाहिए। अगर आप इनको धूप में नहीं रखेंगे तो इनका रंग पीला पीला होगा और वो ज़्यादा हेल्दी नहीं होते, हेल्थ के लिए बढ़िया नहीं होते, क्योंकि इनमें इनका ग्रीन कलर जो है, क्लोरोफिल जो है, वही फ़ायदा करता है। तो इसलिए आप इनको धूप में रखें और धूप में रखेंगे तभी इनका कलर जो है काफ़ी ग्रीन आएगा। तो आप ध्यान रखें कि इनको खूब धूप में रखें अपने गमलों को, या ज़मीन में भी लगा रहे हैं तो आप धूप वाली ज़मीन में लगाएं। जैसे मैंने ये पॉट में भी लगाए थे, तो मैं अलग-अलग जगह पे बार-बार लगाती रहती हूँ इनको। साल में हम कई बार ले लेते हैं। तो जैसे ये गमले मैंने लंबे वाले गमले में, राउंड वाले गमले में भी लगाए थे, ये एक बार काट लिए मैंने, अब ये दूसरी बार तैयार हो रहे हैं। तो आप इनको, जैसे ये एक कप है या जैसे दो चम्मच प्योर जूस है वो लीजिए। आजकल मैं देखती हूँ गार्डन्स के बाहर, पार्किंग एरिया जैसे जो पार्क्स वगैरह हैं उनके बाहर लोग पैक्ड ग्रीन ग्रास का जूस लेके खड़े रहते हैं। अब वो कितना फ़ायदा करता है मालूम नहीं है, लेकिन इसकी बराबरी तो डेफिनेटली नहीं करता है। तो कोशिश करें, क्योंकि ये बहुत मुश्किल चीज़ नहीं है और इसकी बराबरी कोई भी पैक्ड चीज़ क्या करेगी जब हम इतना प्योर पी सकते हैं, बिल्कुल मुश्किल नहीं है। आप अगर पीसना नहीं चाहें तो इसे डायरेक्ट काट के सीधा सुबह-सुबह चबा लें। और ध्यान रहे कि जैसे हम सुबह उठ के गर्म गुनगुना जो पानी पीते हैं उसके बाद फ्रेश हो जाएं, और फ्रेश होने के बाद आप ये जूस पी लें। और उसके बाद एक घंटे तक आपको कुछ खाना पीना नहीं है, एक घंटे के बाद आप कुछ भी खाएं पिएं। तो इतनी हेल्दी चीज़ है, इतनी सस्ती चीज़ है, बहुत मेहनत भी नहीं लगती। तो मुझे लगता है कि हर किसी को ये पीना चाहिए। तो आप देख लीजिए, एक बार ट्राई कीजिए, आपको खुद महसूस होगा ये बहुत सारी बीमारियों से इंसान को बचाता है और बहुत फ़ायदा करता है, बहुत आपको फ्रेश रखेगा, दिन भर एनर्जी देगा। तो आप एक बार इसको ज़रूर बना के ट्राई करिए, ज़्यादा एफर्ट नहीं लगता इसमें। और पैक्ड स्टफ़ को छोड़िए, ये वाला बना के पी के, और आप खुद महसूस करेंगे कि ये आप बहुत एनर्जेटिक फील कर रहे हैं। तो चलिए, आप बनाइए और मुझे फीडबैक दीजिए, और उसके बाद हम फिर मिलेंगे अगले किसी वीडियो में नई चीज़ के साथ।